omshanti. आप सबको स्वागत है। आज हम चार नवंबर के बहुत ही महत्वपूर्ण ईश्वरीय वरदान में पहुँचे हैं। हमने हर जगह सुना हुआ है और आज भी सुनते आ रहे हैं कि स्व परिवर्तन से ही दुनिया का परिवर्तन हो सकता है, कि अपने आप को चेंज करो और वो चेंज तुम दुनिया में देख पाओगे। लेकिन हम ज़्यादातर अभी तक हम सुन सुन करके और उसे सुन सुन कर करके अपने आप को चेंज करने की अगर हम कोशिश कर रहे हैं तो बहुत मुश्किल लगता है। लेकिन अगर हम किसी को एक एग्जाम्पल जैसा देखें जो कि अपने आप को परिवर्तन कर चुका है, जिसको किसी सिचुएशन में जहाँ पर नॉर्मल इंसान को क्रोध आ जाता है, नॉर्मल इंसान को घृणा नफरत आ जाए, वहाँ पर अगर वो इंसान वो सिचुएशन को सॉल्व कर ले, ठीक कर ले, बिना कोई झगड़े, बिना कोई नफरत, बिना कोई प्रॉब्लम के, तो वो इंसान एक एग्जाम्पल बन जाता है। और उस सिद्धांत को अगर हम फॉलो कर पाएँ एग्जाम्पल को, तो और भी आसान हो जाता है। तो आज का वरदान इसी चीज़ के ऊपर है। तो परमात्मा कहते हैं स्व परिवर्तन द्वारा विश्व परिवर्तन के निमित्त बनने वाले श्रेष्ठ सेवाधारी भव। परमात्मा कहते हैं आप बच्चों ने स्व परिवर्तन से विश्व परिवर्तन करने का कॉन्ट्रैक्ट लिया है। ये कॉन्ट्रैक्ट देने वाला कौन है? स्वयं परमपिता परमात्मा, जो कि हमें हर दिन मूल्यों के द्वारा, ईश्वरीय वरदानों के द्वारा, स्लोगन्स के द्वारा हमें हर दिन सिखाते हैं कि बच्चे ऐसे मत करो, ऐसे करो, प्रैक्टिस करो अपनी, अपने जो संस्कार है, अपने जो कैरेक्टर है उसको चेंज करने की, ताकि सेम सेम जब सिचुएशंस आए आपके सामने तो आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से एक्ट करो उसके अंदर, जो कि आपका इम्प्रूव होता जाए, बेहतर होता जाए। आप आसुरी तरीके से नहीं, आप थोड़ा सा एक देवता के तरीके से बिहेव करने की कोशिश करो सिचुएशन में। स्व परिवर्तन ही विश्व परिवर्तन का आधार है। बिना स्व परिवर्तन के कोई भी आत्मा प्रति कितनी भी मेहनत करो, डांटो, धिक्कारो, मारो, पीटो, जो कि आज दुनिया में चल ही रहा है, है ना, धमकाओ, परिवर्तन नहीं हो सकता, क्योंकि आजकल के समय में सिर्फ सुनने से नहीं बदलते, लेकिन देखने से बदलते हैं। बिकॉज आज की दुनिया क्या करती है, सीइंग इज बिलीविंग। जो हम देखते हैं प्रमाण है, उसी को हम क्या मानते हैं, सत्य मानते हैं। हमें दिखाओ तभी हम मानेंगे, भगवान को दिखाओ तभी हम मानेंगे, नहीं तो हम क्यों माने? कोई फिजिकल चीज़ दिखाओ, कोई एक्शन दिखाओ, तब हम माने कि हाँ ये चीज़ एग्जिस्ट करती है। तो आज दुनिया बोलती है कि हमें दिखाओ तब हम माने कि क्रोध के बिना कर सकते हो तुम सॉल्व, अहंकार के बिना तुम काम कर, करवा सकते हो, तुम आगे बढ़ सकते हो, कि ना बिना किसी से बदला लिए हुए तुम आगे बढ़ सकते हो। अपनी एनर्जीज को अपने जीवन में फोकस करो, और क्या कर रहे हैं और क्या बोल रहे हैं उस पर फोकस मत करो। सॉल्यूशंस की तरफ बढ़ो, कंप्लेन मत करो किसने क्या कर दिया, किसने क्या बोल दिया, उसकी तरफ मत फोकस करो। तो ऐसे भी जिया जा सकता है। कई बंधन डालने वाले भी जीवन का परिवर्तन देखकर बदल जाते हैं। हमारे साथ में बंधन बहुत सारे लोगों के हो सकते हैं। किसी का धन के साथ बंधन है, किसी का तन के साथ बंधन है, किसी का संबंधों में बहुत सारे बंधन बने हुए हैं। कोई कहता है अगर ये व्यक्ति चेंज हो जाए तो मेरा जीवन शांत हो जाए, अगर ये व्यक्ति ऐसे बिहेव ना करे तो मैं सुखी रहूँ, अगर ये ऐसा करे तो मैं खुश रहूँ। हमने कितनी सारी नॉट्स टाई करके रखी हैं कि ये व्यक्ति चेंज हो तो मैं खुश हूँ, ये व्यक्ति ऐसा करे तब मैं संतुष्ट हूँ, ये व्यक्ति आगे बढ़े तब जाके मेरे को खुशी हो। और उस बंधन को हमने खुद ही क्रिएट किया हुआ है।
तो परमात्मा कहते हैं कि कई बंधन डालने वाले भी जीवन का परिवर्तन देखकर बदल जाते हैं कि वो देखते हैं कि अरे ये व्यक्ति तो बहुत चेंज हो चुका है, इसको मेरी बातों पे अब गुस्सा नहीं आता, इसको मेरी बातों पे अब इरिटेशन नहीं होती है, इसको मेरे बिहेवियर पे अब उसको कोई प्रकार का फ्रस्ट्रेशन नहीं आता है, तो मैं क्यों अब ऐसा बिहेव करूँ जिससे कि इसको कोई असर ही नहीं पड़े। तो व्यक्ति वो ऐसे काम करना छोड़ देगा जो कि फ्रस्ट्रेशन वाला हो, वो व्यक्ति ऐसे काम करना छोड़ देगा जिससे कि किसी को इरिटेशन हो रही हो, किसी को गुस्सा आ रहा हो, क्योंकि वो देख रहा है कि इस व्यक्ति को कुछ असर ही नहीं पड़ रहा है जो पहले पड़ता था। सपोज आप फ्रस्ट्रेट हो जाते थे, आप इरिटेट हो जाते थे, आप आप किसी तरीके से बहुत ही गुस्से में आ जाते थे किसी के किसी एक व्यक्ति के रिएक्शन से, लेकिन अब आप नहीं बिहेव कर रहे हो, वैसे आप रिएक्ट नहीं कर रहे, तो ये व्यक्ति भी क्या करेगा, मेरे को मेरे को वहाँ से कुछ मिल रहा ही नहीं, रिस्पॉन्स ही नहीं मिल रहा, तो मैं फिर मैं फिर से वैसे एक्टिंग क्यों करूँ जिससे इसको इरिटेशन हो। आप उस बंधन से बदल गए, आप छूट गए उस बंधन से, क्योंकि आप बदल चुके हो। और ये बदलाव हमारे अंदर जब आता है तो वो बदलाव हमें बाहर दिखता है। तो परमात्मा यही कहना चाह रहे हैं कि स्व परिवर्तन से विश्व परिवर्तन। अगर आप उनकी छोटी छोटी बातों पर इरिटेट हो गए, छोटी छोटी बातों पर फ्रस्ट्रेट हो गए, तो वो वैसे ही नाचेंगे। अगर आप उनके नाच को देख करके आप उनको इग्नोर करते हो तो फिर वो नाचना बंद कर देंगे, मतलब वो वैसा बिहेव करना बंद कर देंगे। तो करके दिखाना, बदल कर दिखाना ही श्रेष्ठ सेवाधारी बनना है। करके दिखाना, बदल कर दिखाना, बोल करके नहीं बदलना, क्योंकि बोल करके बदलना कुछ समय के लिए हो सकता है, लेकिन बदल करके दिखाना, उसको कंसिस्टेंट रखना, यानी कि आज मैं फ्रस्ट्रेट नहीं हुआ, आज मैंने रिस्पॉन्ड नहीं किया, आज मैं गुस्से में नहीं आया, लेकिन दस दिन बाद अगर आ गया तो व्यक्ति बोलेगा अरे ये तो ढोंग था, कुछ समय के लिए बस दिखा रहे थे कि ये बहुत शांत स्वरूप है। नहीं, ये एक प्रैक्टिस करनी है जो कि हम brahmakumaris में करने की कोशिश करते हैं। हाँ, ऊपर नीचे होता है, हर किसी के साथ में होता है, लेकिन उससे हमें नई सीख मिलती है, उससे हमें पता चलता है कि हाँ, माया किस किस रूप में हमें और फ्रस्ट्रेट करने के लिए, माया किस किस रूप में, किसी और के अंदर भी माया हो सकती है ना, सिर्फ हमारे अंदर तो नहीं है, हर किसी के अंदर माया कि हर किसी के अंदर के माया के रूप को अगर बोले कि अच्छा इसको इस चीज़ से फ्रस्ट्रेशन नहीं होती है, चलो मैं अब इस तरीके से एक्ट करता हूँ, देखता हूँ इसको फ्रस्ट्रेशन होती कि नहीं होती है। तो ये माया के रूप है, अंदर हर किसी के अंदर का रावण अलग अलग सर निकाल करके, अलग अलग रूप निकाल करके हमें फ्रस्ट्रेट, इरिटेट, गुस्से बनाने की कोशिश करता है। लेकिन जब हमने नए तरीके से देखा कि इसने मेरे को इस तरीके से फ्रस्ट्रेट करने की कोशिश करी, हमें फिर से अनुभव हो गया, जिसको कहते हैं अनुभवी मूर्त बन गया। अब नेक्स्ट टाइम वो फिर से वैसे करेगा, हम नहीं रिएक्ट करेंगे। तो अनुभवों से भी होता है, इसलिए टाइम लगता है अपने आप को परिवर्तन करने में। दिल शिकस्त नहीं होना है। हर एक माया के अलग अलग रूपों को पहचानो लोगों के अंदर, अपने अंदर, और परमात्मा कहते हैं अपने आप को परिवर्तन करो और मुरलियों की हेल्प लो। omshanti इसके साथ।